हेलो एवरीवन, बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। जो आज मैंने बैंक निफ्टी में ट्रेड किया था उसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है। दोस्तों अगर आप ट्रेडिंग करते हो बैंक निफ्टी और निफ्टी में तो ये साइकोलॉजी आपके लिए काम आ सकती है। आप ये गलती मत करना। मैंने जो आज गलती की है, मैं यहाँ पर अपना जो प्रॉफिट है वो भी दिखाऊंगा और जो मैंने यहाँ पर थोड़ा जो लॉस किया है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आप चेक कीजिएगा बैंक निफ्टी को। यहाँ पर बैंक निफ्टी में क्या हुआ था कि बैंक निफ्टी में मैं यहाँ पर एक ब्रेकडाउन अपन को यहाँ पर देखने को मिला था। बैंक निफ्टी यहाँ पर ब्रेकडाउन होता है तीन सौ पॉइंट के आसपास, ठीक है। अब यहीं से प्राइस ऊपर जाता है। बायर क्या करता है, यहाँ पर बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुक करते हैं जिन लोगों ने पुट को होल्ड किया था। यहाँ पर बहुत सारे लोग कॉल को बाय करते हैं। यहाँ पर प्राइस ऊपर गया, इसने ऊपर क्लोज दे दिया। उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर क्या हुआ, प्राइस ऊपर गया, फिर यहाँ पर इसने ऊपर क्लोज दे दिया, प्राइस फिर ऊपर तक गया। अब यहाँ पर आप चेक करो ना, प्राइस ऊपर तक गया, फिर वहीं से नीचे आया। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर ट्रेप कर लिया। यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने क्या सोचा कि अरे तो फाइव मिनट का जो कैंडल है इसको हाई को ब्रेक करके ऊपर जा रहा है, चलो कॉल को बाय कर लेते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने कॉल को बाय किया होगा। वापस यहाँ पर आप चेक करो, प्राइस एकदम से नीचे आके स्टॉप लॉस को हिट कर दिया। अब यहाँ पर आप चेक करो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या हुआ था आपको यहाँ पर सीखने को मिलेगा, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर प्राइस नीचे तक आया, ऊपर क्लोज कर दिया। यहाँ पर प्राइस नीचे तक आया था, यहाँ पर आप चेक करो ना, जो गिरावट अपन को यहाँ तक आया, यहाँ तक आया, नीचे इसने क्लोज कर दिया। अब यहाँ पर क्या किया, बहुत सारे लोगों तो यहाँ पर ट्रेप कर लिया कॉल को बाई करवा के। अब बहुत सारे लोगों ने क्या किया, यहाँ पर पुट को बाई कर करके ट्रेप कर लिया, ठीक है। दोनों जगह इसने ट्रेप कर लिया मार्केट ने। अब यहाँ पर आप चेक करोगे प्राइस फिर वापस यहाँ से ऊपर गया, ठीक है। जिन लोगों ने यहाँ पर जो स्टॉप लॉस रखा था स्टॉप लॉस यहाँ हिट हो गया होगा। यहाँ पर आप चेक करोगे प्राइस वापस ऊपर गया। ऊपर जाने के बाद मैंने यहाँ पर क्या प्लान सोचा, अगर ये हाई ब्रेक होता है और उसे स्विंग मिलता है तो अपन यहाँ पर बाई साइड में जाएंगे और अपना यहाँ जो गैप है बैंक निफ्टी ने जो गैप दिया है वो गैप यहाँ पर फिल हो जाएगा। हम मतलब हमको उनको यहाँ पर है ना दो सौ पॉइंट मिल जाएगा। पर यहाँ पर हुआ ऐसा नहीं, प्राइस वापस धीरे धीरे नीचे आए, वापस धीरे धीरे नीचे आए। यहाँ पर आप चेक करो धीरे धीरे नीचे आए। अब यहाँ पर आप चेक करना, मेन खेल तो यहाँ पर शुरू होता है। जो मैंने यहाँ पर जो ट्रेड को प्लान किया ना, यहीं पर प्लान किया था। यहाँ पर आपको दिखाता हूँ गाइस, यहाँ पर आप चेक करो, कैंडल को जूम करके दिखाता हूँ, आपके लिए काम आ सकता है। अगर ऐसा होता है, यहाँ पर प्राइस देखो यहीं तक नीचे आया, प्राइस ऊपर क्लोज कर गया, ठीक है। मतलब बायर यहाँ पर वापस अग्रेसिव हो गए थे। यहाँ पर वापस यहाँ पर चेक करो कि यहाँ पर प्राइस नीचे तक आया, बट प्राइस ने इस पॉइंट की जगह क्लोज कर दिया। फिर प्राइस नीचे तक आया, यहाँ पर इसने क्लोज कर दिया। यहाँ पर आप चेक करो, यहाँ पर इसने क्लोज कर दिया। मैंने अपने ट्रेड को यहीं पर प्लान कर लिया, क्योंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर एक मल्टीपल रिजेक्शन था। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप चेक करो ना, higher high higher low market ऐसे जा रहा था, तो ये हायर लो था। यहाँ पर प्राइस क्या ले रहा था, सपोर्ट ले रहा था। फिर मैंने यहाँ पर ये सोचा कि अरे सपोर्ट ले रहा तो कहीं ना कहीं हमारा जो प्राइस है ऊपर जा सकता है। फिर मैंने यहाँ पर देखा ऑप्शन के चार्ट पर आया मैं, मैंने यहाँ पर क्या प्लान किया, thirty nine thousand four hundred का मैंने यहाँ पर सी प्लान किया। गाइस मैं आपको एक गलती बताऊंगा जो गलती आपके लिए काम आ सकती है, ठीक है। यहाँ पर आप चेक करोगे, यहाँ से मैंने जो लगा रखा है जो इंडिकेटर नाइन नाइन मूविंग एवरेज है, मैं सिंपल से इसको लगा के रखता हूँ ट्रेल करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे यहाँ पर ब्रेक हुआ ना, ये जो कैंडल आप चेक करो ना, यहाँ पर जो ले रहा था, मैंने इस कैंडल पे एंट्री कर लिया था। मैंने इस कैंडल पे एंट्री कर लिया था। क्यों किया था मैंने एंट्री में आपको दिखा देता हूँ जस्ट सेकेंड।
इस इस जगह मैंने यहाँ पर इंटर किया था कि बार बार जो प्राइस है ना यहाँ पर ऊपर क्लोज कर रहा था, तो मैंने यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर इंटर किया था और जस्ट थोड़ा सा स्टॉप लॉस मेरा यहाँ तक का था, मतलब यहाँ पर अपनी एंट्री थी और इतना स्टॉप लॉस था और मेरा टारगेट बस यहाँ तक पहला था। अब मैंने कहा इसमें यहाँ तक का पहले टारगेट क्यों रखा, पहले यहाँ पर ये समझो। अब मार्केट आप चेक करोगे ना तो यहाँ पर मैंने सोचा कि अगर प्राइस ऐसे ऊपर गया, अगर मान के चलो प्राइस यहाँ पर क्या लेता है, एक रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस फेस करता है, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं फिबोनाची का 0.6 का लेवल भी आ रहा था। मैं आपको दिखा देता हूँ, जस्ट सेकेंड, फिबोनाची को मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर फिबोनाची का 0.6 0.5 का लेवल भी आ रहा था। मैंने अगर ऐसा होता है प्राइस में रिजेक्शन आता फिर हमें कहीं ना कहीं यहाँ तक गिरावट अपन को देखने को मिलेगी। तो मैंने यहाँ तक का प्लान किया एंड उसके बाद में यहाँ पर आप चेक करना कि वहीं से प्राइस क्या हुआ, छोट थोड़ा सा नीचे आया, ठीक है, नीचे आया, पर मैंने होल्ड ऑन किया, क्योंकि क्या प्राइस तो नीचे आ रहा था बट वापस प्राइस धीरे धीरे ऊपर जा रहा था। मैं समझ गया था कि यहाँ पर कहीं ना कहीं बायर अग्रेसिव है, इस प्राइस को यहाँ तक ले जाने का है। तो मैंने यहाँ पर प्लान कर लिया, चलो यहाँ तो जब अपना पहला टारगेट था तो अचीव हो गया, बट यहाँ पर अपन क्या करेंगे, ये टारगेट रखने वाले हैं। तो मैंने ये टारगेट रख लिया। अब गाइस यहाँ पर आपको क्या सीखने को मिलेगा, आपको पहले प्रॉफिट दिखा देता हूँ। उस प्रॉफिट को मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर किया था, मैं आपको दिखा दूंगा यहीं पर, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ पहले। यहाँ पर आप चेक करना, ये अपना Profitway Trading Telegram channel है, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जहाँ पर आप वहाँ जाके ज्वाइन कर लेना। स्कैल्पिंग था ओनली, वो भी एक लोट का ट्रेड था, समझ रहे हो, एक लोट का ट्रेड था, सत्रह सौ रुपये अठारह सौ का प्रॉफिट हुआ था। बट गाइस मुझे यहाँ पर एक गलती क्या हुई है, वो गलती चेक करो। मुझे यहाँ पर जो एक्चुअल में प्रॉफिट हो रहा था पच्चीस सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा था, समझ रहे हो। मैंने 259 पर बाय किया था, पहली बात तो 259 पर बाय किया था। मैं आपको ऑर्डर बुक दिखा देता हूँ, फिर आपको यहाँ पर विश्वास नहीं होगा, यहाँ पर आप चेक करना, फिर आपको प्रॉफिट दिखाऊंगा लास्ट में। 259 में मैंने बाय किया था, यहाँ पर आप चेक करोगे 259 में मैंने बाइंग कर ली थी। यहाँ बाय करने का तो एक लोड था, मुझे यहाँ पर जो प्रॉफिट हो रहा था वो हो रहा था पच्चीस सौ रुपये का, मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा था। मैं आपको दिखा देता हूँ चार्ट पर जाके, आपको यहाँ पर पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसने जो हाई बनाया था, यहाँ पर हाई बनाया था 340 के आसपास अपने हाई बनाया था। अगर मैं कहूँ तो 40 पॉइंट तो ये और दो चालीस पॉइंट मतलब 80 पॉइंट का सबने प्रॉफिट हो रहा था, समझ सकते हो। 25 घंटे आप इंटरव्यू करोगे आपको यहाँ पर पता चल जाएगा, मतलब आराम से बाईस सौ पच्चीस सौ आसपास उनको यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा था। अब मैं मुझे यहाँ पर टारगेट मिल गया ना, यहाँ पर मुझे टारगेट मिल गया। मैंने क्या किया, अब मैं क्या करता हूँ, टेलीग्राम को भी यहाँ पर देखता रहता हूँ। तो मैंने क्या किया, जल्दबाजी के चक्कर में आया चलो प्रॉफिट बुक कर लेता, अपना टारगेट यहाँ पर अचीव हो चुका है। मैं इसे टारगेट यहाँ पर बुक करने के आया और यहाँ प्राइस जो कैंडल है इसने यहाँ पर क्लोज कर दिया। तो फिर मुझे जहाँ पर यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना था, मुझे प्रॉफिट कहाँ पर बुक हुआ, यहाँ पर बुक हुआ। मैंने सोचा यार चलो छोड़ो, जितना प्रॉफिट मिल रहा है ले लेते हैं। बट गाइस यहाँ पर आप एक्चुअल में सोचो, मैंने यहाँ पर एक और गलती करी। मैंने यहाँ पर तो लेट प्रॉफिट तो बुक किया है, पर मैंने एक और गलती करी। अब मैंने गलती क्या करी मैं आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर आप चेक करना गाइस, जस्ट सेकंड, फिर मैं आपको प्रॉफिट दिखाऊंगा, ठीक है।
ठीक है, यहाँ पर आप चेक करो, मैंने यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पर प्राइस ये था, मैंने क्या सोचा अरे यार प्राइस कहीं ना कहीं अपना टारगेट तो हिट हो चुका है, अपने प्रॉफिट ही बुक कर ले, काम करते हैं यार वापस री इंटर करते हैं। अब मैंने री इंटर करने का क्यों सोचा, पहले ही सोचो आप। मैंने री इंटर करने का यूँ सोचा कि अगर प्राइस यहाँ से, मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर किया था कि गाइस ऐसा हो सकता है, यहाँ से रिटेस्ट हुआ प्राइस, यहाँ पर रिटेस्ट करने कि यहाँ से ऊपर जाएगा ना तो ये गैप फिल हो जाएगा, ये गैप फिल हो जाएगा, गैप फिल होगा तो अपना बड़ा प्रॉफिट हो जाएगा। अपन सत्रह अट्ठारह सौ का तो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, कहीं ना कहीं तीन हज़ार भी जा सकता है, ठीक है। मैंने सोच लिया। फिर मैंने क्या किया, उसी टाइम कैंडल क्लोज होने के बाद में मैंने क्या कर लिया, थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की कॉल को पिक कर लिया, मतलब इसको मैंने बाय कर लिया। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको अपना प्रॉफिट दिखाऊंगा, ठीक है। मैंने यहाँ पर आप चेक करोगे टू एटी नाइन मैंने इसको बाय कर लिया। अब बाय करने तो हुआ क्या, प्राइस जस्ट नीचे आ गया। मुझे क्या करना पड़ा, मुझे अपनी जो पोजीशन मैंने यहाँ पर ली थी मैंने इसको एग्जिट कर दिया। एग्जिट क्यों किया, उसके पीछे का रीज़न समझो। यहाँ पर प्राइस फंसाया, अब यहाँ पर आप चेक करो, यहाँ पर काफ़ी लोगों यहाँ पर ऊपर गया प्राइस, काफ़ी लोगों ने कॉल को बाय किया होगा, रिटेल ने नीचे गया, बहुत सारे लोगों ने पुट को बाय किया होगा। यहाँ पर आप चेक करोगे, मैंने क्या सोचा ये ट्रेप कर सकता है भाई, अगर इसने दो बार पहले ट्रेप किया तो, तो अब भी ट्रेप कर सकता है, जितना प्रॉफिट आ रहा है ले लेते हैं, आज के दिन कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट साइडवेज भी जा सकता है। तो मैंने अपने प्रॉफिट को बुक किया। बुक होने के बाद में यहाँ पर आप देखोगे गाइस, मैं आपको यहाँ पर पोजीशन दिखा देता हूँ क्या गलती हुई है और क्या आपको सीखना चाहिए। जहाँ पर मुझे प्रॉफिट हो रहा था बाईस सौ पच्चीस सौ रुपये का, लेट के चक्कर में मुझे यहाँ पर सोलह सौ सोलह का प्रॉफिट हुआ, समझ रहे हो। अब मैंने क्या करा, फोमो के चक्कर में यार कहीं ना कहीं जो मेरे यहाँ पर जो मैंने सोचा था कि यहाँ से अगर ये रिटेस्ट कर रहा है तो यहाँ तक का टारगेट मिल सकता है डेफिनेटली। तो मैंने क्या सोचा चलो यहाँ पर एक काम करते हैं, एक और कॉल को बाय कर लेते हैं। मैंने बाय किया, यहाँ पर आप चेक करोगे वो क्या हुआ, यहाँ पर लॉस में तब्दील हो गया। यहाँ पर आप चेक कर रहे हो तीन सौ सत्ताईस के आसपास मुझे यहाँ पर लॉस हो गया, समझ रहे हो। जब गाइस मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा था, मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा था इस कॉल पर कि जब मैंने इसको री एंटर किया था ना, यहाँ पर मुझे यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा था, मेरा कहीं ना कहीं बाईस सौ इक्कीस सौ प्रॉफिट मुझे दिखा रहा था, पर मैंने क्या सोचा अरे यार और प्रॉफिट आएगा, तो मैंने सोच लिया था, बट मार्केट ने यहाँ पर ट्रेप कर लिया था। मैं इस ट्रेप को समझ गया, जो पोजीशन मैंने ली थी उसको मैंने एग्जिट कर दिया। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर मुझे यहाँ पर आपको क्या सीखने को मिलेगा वो मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो प्रॉफिट हो रहा है बारह सौ अट्ठासी तेरह सौ के आसपास प्रॉफिट हो रहा है। अगर अपन कहें तो अगर ब्रोकरेज भी करते तो साढ़े ग्यारह सौ के आसपास उनको यहाँ पर प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है। और यहाँ पर आप चेक करोगे तो यहाँ पर आप चेक करना आठ बज के कितना मिनट हो चुका है, बावन मिनट हो चुका है, रात का टाइम है। आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो और वीडियो को लाइक भी कर दो, ठीक है। एंड यहाँ पर आप चेक करोगे तो ये वाला अपना यहाँ तक का प्रॉफिट बन जाता है। अब गाइस यहाँ पर आप समझो अस्सी पॉइंट होता है, ठीक है, पच्चीस इंटू अस्सी पॉइंट में आप करोगे ना तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है, कितना प्रॉफिट हो रहा है।
तो गाइस यहाँ पर आप समझ सकते हो कि किस तरीके से अपन यहाँ पर ट्रेप हुए। अब गाइस उसके बाद में यहाँ पर आप चेक करो, मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ तो यहाँ पर पूरा मार्केट साइडवेज हो गया। तो यहाँ पर किस तरीके से ट्रेप किया, यहाँ पर मैं इसके ट्रेपिंग को समझ गया कि मार्केट ये ट्रेप कर रहा है, तो मैंने एग्जिट कर दिया। प्राइस धीरे धीरे ऊपर गया, काफ़ी लोगों यहाँ पर कॉल बाय किया। यहाँ पर आप चेक करो, इसने साई को ब्रेक किया था, काफ़ी लोगों ने कॉल को बाय किया। बाय होने के बाद में ये तो ट्रेप हुआ, बाय भी कर लिया, लोगों ने कॉल को बाय किया, वापस ट्रेप कर लिया। यहाँ पर प्राइस ऊपर गया, इस रेंज के अंदर था। और यहाँ पर आप चेक करोगे ना, यहाँ पर प्राइस ने क्या करा, जैसे यहाँ से ब्रेकडाउन दिया तो काफ़ी लोगों ने क्या सोचा, अरे मार्केट नीचे जाएगा, मार्केट नीचे जाएगा, पुट को बाय कर लो। यहाँ पर हुआ क्या, मार्केट वापस ऊपर गया। अब गाइस इसके पीछे का रीज़न ये था, लोगों ने यहाँ पर एक दिमाग ये नहीं लगाया यहाँ पर हो क्या रहा था। यहाँ पर आप चेक करो तो एक ट्रेन लाइन हमारी ये आ रही है और एक ट्रेन लाइन हमारी ये आ रही है, समझ रहे हो, ये आ रही है। इस रेंज के अंदर मार्केट चल रहा था। मैं समझ गया जब मार्केट में ट्रेड नहीं लेना है, जितना प्रॉफिट हो रहा है छोड़ देते हैं, कल फिर सोचेंगे कल कितना प्रॉफिट हो नहीं हो, ठीक है। कल एक्सपायरी है तो कल सोचेंगे हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अगर प्रॉफिट मैं करता हूं तो डेफिनेटली आपके लिए वीडियो बनाऊंगा कि मैं किस तरीके से ट्रेड को प्लान कर रहा हूं, किस तरीके से ट्रेड को ले रहा हूं। थैंक यू सो मच दोस्तों इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। अगर अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जाकर आप वहाँ पर ज्वाइन कर लो।